है लो इस ले लेट वेलकम तो मैं चैनल को अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि आए आज हम पढ़ेंगे हाइट इस्टेंस के लिए दो ट्रिक हैं अगर वो ट्रिक आपने जानी तो एवरी कुशन अब प्रतेक कुशन को कर सकते हैं इसलिए कोई मतली जीए पहले जानी हाइट डिस्टेंस कैसे करते हैं हमारा इसमें एंगल कैसे बनता है ठीक है तो अगर कोई मिनार क्या रहे हैं कोई मिनार या फिर यह समझ लीजिए आपने कभी प्लेन को उड़ते देखा है जहाज यह अधिक्टर उड़ते जाता है तो हमारा प्लेंस करके देख रहे हैं तो यह क्या होगा हमारा इंगल ओ ओललेवेशन ठीक है अगर लॉक देखाईेANS कभी कभी और एपफऊड़र और र को जाते हैं यह काम निचे की साइड देखते हैं तो हम कैसे देखते हैं ऐसे से परने और सिर्गूई तrä आई ञागाई है अग हमारा में ओपर से नीचे की तरफ एंगल गारे बात कर रहे हैं तो आप देखो इसके ऊपर पहले में जानना हुआ कि त्रेंगल कि लेकिकल्न की बारे में जान लेते हैं तो कि त्रेंगल क्या होता है क्लियर है और तीन ही साइड होंगी इन्हें हम एंगल बोलते हैं ठीक है ना एंगल अगर हमारा यह ठीटा है ठीक है यह अलग अलग ठीटा है तो इन तीनों में इस ठीटा के इस एंगल के सामने वाली साइड इस एंगल के सामने वाली साइड इस एंगल की क्या होगी साइड ह तुम्य फीजिया तुछ अपोजेट आपके सामने वाली साइड वो क्या होगी श्यों dependence क्या होगी झाल न कीज आधि आपके सामने वाली साइड 我 पर हो गई एस आपको तीनों एंगल और तोटल मतलब मतलब कितना होगा तो टोटल अगर तीनों एंगल को बोले जाएंगे तो टोटल होता है 180 डिग्री मतलब यह A है यह B है और यह C है तो एंगल A अगर यह C अगर होता है 90 था यह मुझे 30 दे आये तो और यह कितना हो जाएगा 60 डिग्री हो जाएगा तो यह भी क्या हो जाएगा 45 क्यूंकि यह क्या है 90 डिग्री होगा तो जात्र आइंगल ओफ एलेबरेशन बनता है हमारा तूज थीन दलए सब्सक्राइब कुछ efecto कोई अ हिस але को रहत हो इस मीनार से दूरी यह सकता कोई पीड़ और इस डिस्टेन से यहां पर हमारा बना एंगल तो उपर की तरफ अगर में इतने ही दूरी पर खड़ा होके और दीवार सामने है तो उसके ऊपर देखूंगा तो एंगल कैसे बनेगा नीचे सब उपर देख रहा हूं तो ऐसे कर एंगल बनेगा ठीक है ना और वह एंगल ब प्लस 90 वनेटी डिगरी क्लियर है ना तो आप दिहान रखना यह अगर इस सिंपल यहीं कह रहा हूं कि एक मीनार से थर्टी डिगरी का इंगल बना रहा है और उसकी यह वाली हाइट पूछी क्या पूछे यह वाली हाइट तो सिंपल यह कितना है 60 डिगरी है आप पहले 10 30 डिगरी इक्वल टू कह जाएगा क्या होता है कि अअब जानते हैं 10 में क्या होता है परपैंडीग यानि 10 30 डिग्री होता बना पॉन रूट 3 तो परपेंटीकल और उपर वाला यानि क्या होगा है हाइट हो जाएगी 1 और यह क्या हो जाएगी हमारी रूट 3 क्लियर और इन दोनों से हमारा क्या हो जागा पाइक्थोıll के रस्तवरम निकालके यहाजाएगा उसृत तो यहीं ज्यान योगणा च्रिक यह ऑगा होगी हमारी अगर एंगल हमारा 30 डिग्री है तो दूसरा क्या होगा इंगर tuaeeeeee 90 टिकरा होगा है 30 60 अगर हमारा थेटेडिभी वन तो हमाला जाता है रूट 3 और 90 दिकरीए तो मुंपने ही मैं करते हमें हूं कि यह जो है कि यह शुवार साथ है यह सरफ हम आले इंगल से हम फांड कर सकते तो shepherd के यह हम इति डिया है इसम्हें स्वार है इसमें अगर तो ढाई तो यह 13 सुदसे था इस्माड जैसे जैसे जो जो दे जो हमारा जैसे में बताय राता आपको लोगत बूशेन इस से कि क्या है 90 degree simple 45 degree 45 degree दूसरा क्या होगा 90 degree तो simple 45 degree के लिए क्या होगा 1 देखेखो 1045 degree क्या होता है बन होता है रोधा होगा जब यह दोनों बन होंगे तो यह होगा हमारा लगए क्वाइग। इए हमारी ट्रेक हो गई 1 1 2 अगर यह हमें देते कितना रहएक। यहीं ट्रिक सिर्पार कोई भी कौशन नहीं वनेगा। सारे के सोरे कोश्यन अभी बता सकता हूं आपको लेकिन नहीं अगली वीडियो में बताऊंगा इंट्रिक के लावा कुछ नहीं बनेगा जैसे कि अगर देखो कोई भी कोश्यन है देखे एक कोई भी टावर है ठीक है टावर है और उसके बरावर से क्या बह रही है एक नदी बहा रही है और नदी के बरावर में कोई बंदा खड़ा है बिल्कुल किनारे पे खड़े होके और वहां से उपर की साड़ यहां की तरफ देख रहा है तो एंगल ऐसे करके बनेगा एंगल ऑफ इलेविशन यह बन गया अब यह एंगल ऑफ एलेविशन बन जाता है वो क्य बनेगा अब यह 30 डिगरी का एंगल है और इस मिनार की इस दिवार की या किसी टावर की चो हाइट हो कितनी है इसको क्या मान लेंगे हम पूरे को कम्प्लीट को यह 30 डिगरी तो यह पूरा एंगल क्या हो जाएगा पूरा पूरा पूरे की बात कर रहे हैं भीच में छोड़ नहीं रहे हैं यह 90 degree हो गया, यह पूरा हो जाएगा 60 degree, ठीक है, यह 30, 90 और 60, तो simple आखर हमें 30 degree क्या दे रखा, यहाँ पर मैं बता चुका हूँ आपको 30, 60 और 90, 1, root 3, और 2, तो 100 दे रखा यह, तो 100, root 3, और यह केतना हो जाएगा 200, तो देखो यह कितना हो गया, 200, यह complete, यहाँ से लेके यहाँ तक कितना हो गया, 100, root 3, simple, complete हो गया, 100, root 3, 100, 200, clear, अब यह क्या दे रखा है, अखर इस एंगल की बात करें तो यह 45 degree है, यह कितना हो जाएगा, 90, तो यह सिर्फ इतना, इतना क्या हो गया, 45 degree हो गया, simple, अब जब यह 100 है, 45, 100 हो गया, clear, यह 100 है, यह 100 हो गया, जब य यह 100 है, तो simple, यह कितना हो जाएगा, 100, root 2, यह मैं करा चुगा हूँ ना, 11, root 2, तो यह कितना हो गया, यह वाला जगे, यह हो जाएगी, 100, root 2, सभी find हो गया, अब इनको आप plus करके, यह complete इतना था, इसमें से इतको minus कर दो, तो आपका answer यह भी आ जाएगा, यह दोनों पेड की चीज देजी जाए, यह उपर से बना रहा है एंगल, तो बात एक ही होती है, उसमें कोई फरक नहीं पढ़ता है, अगर angle of depression बनता है, ठीक है न, तो चीज़ां वह हो जाएगा, यह हो जाएगा, और यहाँ पर आप find कर सकते हो, इसके तरू, ठीक है, बेस और वो change ह चोड़ जाए, और वह क्या बोले, जब पेड क्या बनाए, तो बताईए, इसकी पूरे की complete की height वूचने लगे, ठीक है, और यह जो जुका हुआए, जो गिर गया है, इसकी पूचने लगे, तो आप इसको भी easily find कर नोगे, यह 30, यह 60 डिगरी, यह कितना 90 डिगरी, यह हमे ता 시목रा क्या होता है road 3 और यह वागगा अपका to clear यह कितना देडाइड would थ्रीट एलिप नहीं कितना कॉजाए का रट ट्रैड्ट यह कितना यह द्ला की इव गया। मैं यह हमारा इंग लोगे 200 ठीक हैं यह किनी तिंगई हो गया हुए अब तो करिए लोगे यह 100 यह 200 इसको ऊपर खड़ा करते हो तो टूटल कितना हो गया 300 इसको यह 200 है यह तो कितने मीटर का पेड़ था 300 मीटर का था ठीक है हाइटन डिस्टेंस ऐसे ही है इसके उपर अगर मैं कुशन बना लूगा ट्रिक के तुरू जितने भी कुशन होंगे आपको अगली वीडियो में इसके कुशन करा दूगा वैसे आपको किलियर समझ में आ गया हो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है लाइक करें वीडियो को अगर वीडियो पसंद आती है आपको थेंक्यों थेंक्स